नमस्कार दोस्तों, our end user book में आप सबका स्वागत है। आज हम एक छोटे से कंपैरिजन करने वाले हैं Redmi three S Prime और Lenovo K six Power के बीच, जो कि छह दिसंबर से बारह नून से Flipkart में अवेलेबल होने वाला है। मेरे पास Redmi three S Prime पहले से ही है। मैं कोशिश करूंगा के सिक्स power को आपके सामने लाने की। तो हम फीचर्स देख के एक छोटा सा कंपैरिजन आपके सामने पेश करने वाले हैं। ऐसे आप Flipkart में अगर देखेंगे तो वहाँ पे एक बेसिक फ़ोन की फीचर्स दिया है, तो इसको छोड़ के भी बहुत सारे ऐसे चीज़ है जो हम इग्नोर कर जा रहा है। ऐसी चीज़ों को सामने लाने की मैं कोशिश कर रहा हूँ। देखिए, दोनों फ़ोन की Price ऑलमोस्ट सेम है, सिर्फ हज़ार या नौ सौ रुपये की फ़र्क है। ये बिल्कुल छोटा अमाउंट है किसी जो बजट सेगमेंट का फ़ोन है एट ट्रिपल नाइन और नाइन नाइन नाइन। तो हम कौन सी फ़ोन को पिक करें, तो पहले फ़ोन की फीचर्स के तरफ तरफ देख ले। देखिए, दोनों का जो प्रोसेसर है स्नैपड्रैगन का फोर थर्टी, वो बिल्कुल सेम है। Redmi three S में भी फोर थर्टी है और Lenovo K four six Power में भी फोर थर्टी है। इसके बाद आता है जो फीचर्स, वो है रैम। देखिए, ये एक गौर करने वाली बात है। रैम बेसिकली हम लोग क्या सोचते हैं, three G B RAM, four G B RAM, two G B RAM, ऐसे करके हम सोच लेते हैं कि रैम जितना जी बी में अच्छा है वही अच्छा है फ़ोन, मगर नहीं, इसको छोड़कर रैम की कैटेगरी, जैसे Redmi three S Prime जो मेरे पास है, वहाँ पे जो रैम उन्होंने यूज़ किया है वो है D D R three L P D D R three. इसका मतलब है low power consume D D R three, जो बैटरी से पावर कंज्यूम बहुत कम करता है और ये फ़ोन में बैटरी खर्च होने से हमको बचाता है। मगर Lenovo वाले ने तीन जी बी रैम तो लिख दिया है स्पेसिफिकेशन में, जो आप Flipkart में जाके देख सकते हैं, मगर वहाँ पे रैम की कैटेगरी, रैम क्या है, L P D D R three है या डी डी आर टू है, इसके बारे में कुछ बात नहीं किया। हालांकि डी डी आर थ्री हो सकता है, मगर L P D D R three है कि नहीं इसके बारे में कुछ भी नहीं बताया। ये नंबर वन पॉइंट मैं जो आपके सामने बोलने वाला हूँ। सेकंड सेकंड Lenovo ने कैमरे के बारे में मैं बात करने वाला हूँ। दोनों ही फ़ोन में थर्टीन मेगापिक्सल का सेंसर है जो बैक कैमरे में यूज़ किया है उन्होंने, Redmi three S Prime में भी और Lenovo में भी।
ये चीज़ देखने है। आप अगर आपके दोस्त के पास कोई Lenovo का के सिक्स थाउजेंड का वाला सेट है, के सीरीज़ का सेट है या और वाइब का सेट है जो अभी सेल में चल रहा था सेवन ट्रिपल नाइन सन के वाइब थ्री है, तो वहाँ पे जो थर्टीन मेगापिक्सल का Lenovo सेंसर यूज़ किया था कैमरे में, उससे ये वाला सेंसर थोड़ा अलग है। मगर Lenovo के जितने भी सेट है के थ्री नोट को छोड़ के बजट सेगमेंट में यानी दस हज़ार के नीचे में, उसका camera बिल्कुल वर्स्ट है, मतलब पिक्चर बिल्कुल ही ख़राब आता है। मगर ये जो के सिक्स पावर उन्होंने लॉन्च किया है, इसके वो पिक्चर हमें देखने के बाद ही डिसाइड कर सकता है। मैं मैं इसके देखने के बाद ही आपके सामने बता पाऊंगा कि ये पिक्चर के मामले में कितना आगे जाता है। Redmi three S Prime मेरे पास है, इसका picture quality budget to aspect ratio में ठीक ठाक है, इतना अच्छा भी नहीं इतना बुरा भी नहीं, चल जाता है, काम चलाने के लिए अच्छा है। थर्टीन मेगापिक्सल के हिसाब से अच्छा है, सेंसर के हिसाब से अच्छा है। आप बात करते हैं फ्रंट कैमरा के बारे में। आप सबने देखा है कि Lenovo की जो दस हज़ार के ऊपर की सेट है वहाँ उसके फ्रंट कैमरा बहुत अच्छे परफॉर्म करता है, मगर इस सेट में एट मेगापिक्सल camera और other hand Redmi three S Prime में फाइव मेगापिक्सल camera दिया है। अगर आप मेगापिक्सल के हिसाब से देखें तो Lenovo अच्छा है एट मेगापिक्सल और Redmi three S Prime में फाइव मेगापिक्सल। तो फाइव और एट ये न्यूमेरिकली तो फाइव सिक्स सेवन एट यहाँ के थ्री की फ़र्क लगता है, मगर बेसिकली कैमरा का जो पिक्चर क्वालिटी होता है ना, वो आप आम आंखों से अगर देखें तो नेचुरली आप लुक करेंगे तो फाइव और एट में आप कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं कर पाएंगे। फाइव और एट ऑलमोस्ट सिमिलर है, ऑलमोस्ट सिमिलर है फाइव और एट। और जो बैक कैमरा है वो थर्टीन, अगर थर्टीन के से साथ फिफ्टीन और सिक्सटीन ऑलमोस्ट सिमिलर लगता है। ए, उसके बाद भी एक्सपोजर और कुछ पिक्चर क्वालिटी ये सब जो पिक्चर साइज ये सब डिपेंड करता है। तो फ्रंट कैमरे के हिसाब से मैं अगर थोड़ा भी अच्छा मार्क्स दे दूँ Lenovo के सिक्स को, वो देखने के बाद ही पता चलेगा, मगर ऑलमोस्ट सिमिलर है, उन्नीस सौ बीस का फ़र्क है। अब बात करते हैं बैटरी की। देखिए Redmi three S Prime में बैटरी लाइफ एक्सेलेंट है, एक्सेलेंट ऑलमोस्ट टू डेज तक चल जाता है अगर आप यूज़ कर ले। अगर आप हेवी गेमर नहीं है, आप रेगुलर यूज़र है तो ऑलमोस्ट टू डेज तक चलेगा। अगर आप हेवी गेमर है तो वन एंड हाफ डेज तक चल जाता है, क्योंकि वहाँ पे RAM management L P D D R three RAM use किया है उन्होंने।
और उसका स्क्रीन रेजोल्यूशन भी थोड़ा कम है के सिक्स power से। तो इस और बैटरी एक्सेप्शनली गुड है। देखिए बैटरी के मामले में कभी कभी कंपनी कुछ दावा करता है, जैसे कि Lenovo का ज़ूक, Lenovo का ज़ूक जो सेट था मोबाइल, उसका भी चार हज़ार एम एच का बैटरी था, और Redmi Note three, Note three का बात करो, Note three का भी चार हज़ार का बैटरी है, मगर फिर भी Redmi Note three अच्छे परफॉर्म करता है क्योंकि वहाँ पे बहुत सारी और फैक्टर काम करता है बैटरी के लो कंज्यूम करने के लिए। तो यहाँ पे मैं कुछ ज़्यादा बात नहीं करना चाहता हूँ, मगर थोड़ा एक पॉइंट मैं आपको बोल देना चाहता हूँ। Redmi three S Prime में बैटरी की वैल्यू है four thousand one hundred M H और Lenovo K six में है four thousand M H, one hundred M H extra. ये वन हंड्रेड ज़्यादा कुछ नहीं, दस या बीस मिनट का आपको ज़्यादा बैकअप दे सकता है। बिल्कुल चार्जिंग के मुकाबले में यहाँ दो फ़ोन में ही फास्ट चार्जिंग नहीं है, चाहे Lenovo ऐसा चार्जिंग वैसा चार्जिंग बोल ले, ये सब बकवास है, बिल्कुल नॉर्मल चार्जिंग होगा दो फ़ोन। आप बात करते हैं डिस्प्ले की। देखिए डिस्प्ले में Redmi three S Prime से के सिक्स power बेटर है। वो किस लिए? के सिक्स power में फुल एच डी का डिस्प्ले है, जो कि हम Redmi Note three में देखते हैं, मगर Redmi three S Prime में वो फुल एच डी वाले डिस्प्ले नहीं दिया गया है। उसमें थोड़ा कंपैरिजन के हिसाब से Redmi three S Prime थोड़ा पीछे आ जाता है, क्योंकि वहाँ पे सेवन ट्वेंटी पी का एच डी डिस्प्ले है और उसका जो P P I ratio naturally full H D अगर फाइव इंच में हो जाए तो Redmi three S Prime में पी पी आई भी कम हो जाता है, मगर के सिक्स power में four forty one P P I दिया गया है। यहाँ से क्या अच्छा है, आप YouTube अगर खोलोगे तो YouTube में आप फुल एच डी का वीडियो देख सकते हैं। अगर आपके पास जियो है, जियो का सिम है, तो जियो टीवी में जो फुल एच डी चैनल है वो भी सपोर्ट करेंगे आपके के सिक्स power में। और अगर आप पिक्चर देखेंगे और न्यूज़पेपर पढ़ेंगे वहाँ पे थोड़ा सा साफ डिस्प्ले आपको नज़र में आएगा। तो ये मुकाबले में के सिक्स power अच्छा है। अगर कलर और डिस्प्ले के मुकाबले में अगर आप बहुत आपको ये सब मायने रखता है तो आप के सिक्स power की तरफ जा सकते हैं। दूसरी बात करता है जो कंपनी ने छुपाया है, आप सबको पता नहीं है, वो है कि इसका दोनों का ही की Redmi three S Prime और के सिक्स power दोनों का ही जो होम बटन का जो की है वो बैकलेट नहीं है, वो बिल्कुल बैकलेट नहीं है। जो जो लोग ढूंढ रहे हैं कि के सिक्स power का की ब्लैकलेट है कि नहीं है कि नहीं, नहीं, उसका की बिल्कुल बैकलेट नहीं है, वो बस उसके ऊपर थोड़ा लाइट पड़ेगा तो वो चकमकाएगा, बस इतना ही कुछ दिया गया है। फिंगरप्रिंट सेंसर दोनों में ही है, camera के पीछे की तरफ है, camera के पीछे की तरफ है के सिक्स power का बिल्कुल upper centre of the back वहाँ पे है, और Redmi three S का थोड़ा वहाँ पे लेफ्ट साइड में है। अगर आपको फ़ोन आपकी तरफ घुमाए तो थोड़ा लेफ्ट साइड में दिया गया है। वहाँ दोनों में ही dual tone dual L E D flash दिया गया है। अब बात करते हैं स्पीकर की। Sound is the very important part of the phone, क्योंकि बहुत सारे ओल्ड एज पीपल अभी फ़ोन यूज़ कर रहे हैं, चाहे आपकी पिता हो, माता हो, दादा हो, दादी हो, उनके लिए साउंड की वॉल्यूम क्वालिटी अच्छा होना बिल्कुल ज़रूरी है। Basically output speaker of the phone, क्योंकि अगर रिंगटोन आपको कम सुनाई देता है कान में, अगर रिंगटोन की वॉल्यूम स्लो हो तो आपको पता ही नहीं चलेगा। अगर आप भीड़ में है आपको पता ही नहीं चलेगा फ़ोन बज रहा है कि नहीं। Redmi three S Prime इस मामले में बहुत मार खा जाता है, क्योंकि के सिक्स power ने dual speaker with Dolby Atmos दिया है। इसका मतलब क्या है, इसका जो स्पीकर की आउटपुट है वो बहुत लाउड है। Basically Redmi three S Prime का स्पीकर का वॉल्यूम ही थोड़ा लो है, मगर के सिक्स power का स्पीकर का वॉल्यूम बहुत हाई है। इससे वजह से के सिक्स power इस मामले में Redmi three S Prime से बहुत आगे चला जाता है। यहाँ पे डॉल्बी का सपोर्ट भी दिया गया है, तो इस मामले में आउटपुट स्पीकर, चाहे आप गाना सुने चाहे आप रिंगटोन जो भी हो, ये बहुत लाउड आएगा। इसके वजह से आप के सिक्स power को ही चूज़ कर सकते हैं। दूसरी बात यह है, दोनों ही फ़ोन थ्री कलर में अवेलेबल है, जैसे ब्लैक विथ ग्रे, सामने की तरफ ब्लैक और पीछे की तरफ ग्रे, गोल्ड कलर सामने की तरफ गोल्ड है, पीछे की तरफ भी गोल्ड है, और वाइट विथ सिल्वर, जो सिल्वर है सामने की तरफ वाइट कलर है और पीछे की तरफ सिल्वर है। Lenovo ने स्क्रीन प्रोटेक्टर के बारे में ज़्यादा कुछ बात नहीं किया है। Redmi three S Prime का भी स्क्रीन प्रोटेक्टर नहीं है स्क्रीन में। आप दोनों ही फ़ोन यूज़ करें तो एक अच्छे से स्क्रीन प्रोटेक्टर यूज़ कर सकते हैं। देखिए मेरे वीडियो लिंक पे बहुत सारे स्क्रीन प्रोटेक्टर की बात मैंने किया है। यहाँ पे आप फोसो का भी स्क्रीन प्रोटेक्टर चूज़ कर सकते हैं, हालांकि उसका क्लियरिटी बहुत अच्छा है। क्लियरिटी में बिल्कुल उन्होंने कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया है, बिल्कुल साफ, और टच रिस्पॉन्स भी बहुत अच्छा है, आप यूज़ कर सकते हैं। Redmi three S Prime का और एक जो फीचर्स है वो है, और के सिक्स power का वो आपको मैं बताने वाला हूँ। वो दोनों फ़ोन अगर आपके पास डुअल बैंड वाईफाई राउटर है जो कि फाइव गीगाहर्ट्ज़ और टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ का भी सपोर्ट करता है, तो क्या है Redmi three S Prime सिर्फ और सिर्फ टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ को भी सपोर्ट करता है, वो फाइव गीगाहर्ट्ज़ को सपोर्ट नहीं करता। के सिक्स power के बारे में यहाँ पे कुछ नहीं बताया उन्होंने। मेरे हिसाब से शायद वो टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ को ही सपोर्ट करेगा, क्योंकि उसका जो पिछले वाला सेगमेंट है जो फाइव सीरीज़ है, जो ए सिक्स थाउजेंड सीरीज़ है, वो फाइव गीगाहर्ट्ज़ को सपोर्ट नहीं करता है। तो मेरे हिसाब से के सिक्स पावर यहाँ पे मैंने देखिए क्वेश्चन मार्क डाल दिया है, क्योंकि मुझे मुझको भी पता नहीं है ये फाइव गीगाहर्ट्ज़ को सपोर्ट करता है या नहीं। मैं Lenovo इंडिया टीम से जो उसका जो फेसबुक पेज है वहाँ पे मैं पूछूंगा, मगर मेरे हिसाब से शायद नहीं करता है, क्योंकि पिछले वाला जो सेट है उसको देख के मैं बोल रहा हूँ। शायद कर ले तो अच्छा है। ये दो ही दोनों ही फ़ोन सिर्फ टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ को सपोर्ट करता है। अब बात करते हैं यू आई। देखिए एम आई बेसिकली एम आई का जो कंपनी है, एम आई का जो जो इंडिया में उसका जो एम आई ने इतना बड़ा बिजनेस किया है, उसका एक तो रीज़न है कम दाम में मोबाइल देना, दूसरा रीज़न है गुड you I. M आई का जो यू आई है उसका लिटिल कस्टमाइजेशन, छोटे छोटे बात पे छोटे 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 ऑप्शन में वो कस्टमाइज़ करता है सॉफ्टवेयर को, और इसलिए एम आई का you I Lenovo you आई से बहुत आगे निकल जाता है। और रेगुलर you I update चाहे एट हो, यहाँ पे आप एट पॉइंट वन का भी अपडेट आ चुका है आपके मोबाइल में, शायद जिस लोगों के पास Redmi three S Prime है उन लोगों को पता है। तो यू आई के मामले में Lenovo से Redmi three S बहुत आगे निकल जाता है, ये बात बहुत अच्छा है। Lenovo में एक चीज़ अच्छा है, वो लोग एंड्रॉयड का अपडेट देता है। देखिए अभी क्या है, Redmi Note three Lollipop पे चल रहा है, उसमें अभी तक कोई मार्शमेलो का अपडेट नहीं है नहीं है और एंड्रॉयड सेवन को तो भूल जाइए आप। Redmi three S Prime में एंड्रॉयड सिक्स है, के सिक्स पावर में एंड्रॉयड सिक्स है, मगर अपडेट के मुकाबले अगर आप सोचते हैं कि एंड्रॉयड सेवन आ जाए आपके मोबाइल में मिल जाएगा, ऐसा नहीं। Redmi three S Prime में तो एंड्रॉयड सेवन का मिलना बहुत ही मुश्किल है। शायद Lenovo में आपको एंड्रॉयड सेवन आ जाए तो आपका लिंक Lenovo आपकी मोबाइल में डाल दे और आप वहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं और इंस्टॉल भी कर सकते हैं। ये हो सकता है क्योंकि Lenovo जो मोटोरोला के साथ अभी पैच हुआ है आप जानते हैं, तो Lenovo में आप फ़ोन खरीदे तो शायद आप एंड्रॉयड सेवन की अपडेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। इसके इसलिए आप Lenovo K six Power को खरीद सकते हैं क्योंकि आपको एंड्रॉयड अपडेट शायद पचासी परसेंट चांस है मिलेगा, मगर Redmi three S Prime में पचासी परसेंट चांस है नहीं मिलेगा। ये बात आपको सोचना है। जिन लोगों ने Redmi three S Prime खरीद लिया है, मैं भी खरीदा हूँ, Redmi three S Prime मेरे पास भी है, वो लोग कोई अपसेट मत होइए क्योंकि अभी जो एंड्रॉयड सिक्स है ये बहुत दिनों तक चलेगा, सॉफ्टवेयर सपोर्ट करेगा, इसमें कोई चिंता करने वाली बात नहीं है।
और एक चीज़ मैं बता देने वाला हूँ, जो इन ईयर साउंड, जो कॉल रिसेप्शन है, call reception Redmi three S Prime में एक्सेलेंट है। कॉल रिसेप्शन एक वेरी इंपॉर्टेंट फीचर्स है, जैसे कि कि आप किसी कॉल को रिसीव कर रहे हैं, कॉल बीच में प्रॉब्लम हो रहा है या कुछ कट हो रहा है कि क्या साउंड क्वालिटी का प्रॉब्लम है, ये सब चीज़ को जोड़ के हम कॉल रिसेप्शन बोलते हैं। मगर Redmi three S Prime में कॉल रिसेप्शन क्वालिटी एक्सेलेंट। मगर Lenovo की पिछले जो सेगमेंट है, जो आगे जो सेगमेंट है, जैसे K four Note, K three Note, Vibe series, ये सब मोबाइल में कॉल रिसेप्शन का प्रॉब्लम आया है, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आया है। आम तरीके से आप अगर बात करेंगे तो प्रॉब्लम नहीं है, मगर आफ्टर एंड यूज़र रिव्यू, जो कस्टमर रिव्यू करते हैं, जो आप यूट्यूब में भी देख सकते हैं, उस सब फ़ोन में कॉल रिसेप्शन का थोड़ा प्रॉब्लम है। हालांकि हम नहीं जानते कि सिक्स पावर में ऐसा कुछ प्रॉब्लम है कि नहीं, मेरे पास फ़ोन आएंगे तो आपको मैं बता दूंगा, मगर फ़िलहाल Redmi three S में ये बिल्कुल अच्छा है। देखिए ये छोटा सा कंपैरिजन मैंने आपको बता दिया है। यहाँ पे आप देख लिए है स्क्रीन रेजोल्यूशन, स्क्रीन डिस्प्ले मैं चार्ट में दिखा रहा हूँ। स्क्रीन डिस्प्ले में के सिक्स पावर अच्छा है, बैटरी में बिल्कुल दोनों ही सेम है, सिर्फ Redmi Note three one hundred gigahertz extra है, वो अच्छा है और बैटरी बैकअप भी अच्छा है। स्क्रीन की प्रोटेक्शन के बारे में कम, दोनों कंपनी ने कुछ ज़्यादा बात नहीं किया है। अगर आपको स्क्रीन प्रोटेक्टर अलग से ख़रीदना है तो ख़रीद लीजिए, क्योंकि अगर Lenovo या Redmi का फ़ोन अगर हाथ से अब हाथ की हाथ से गिर जाए और किसी भी तरीके से स्क्रीन टूट जाए तो समझिए आपको नया फ़ोन ख़रीदना ही अच्छा है, क्योंकि उसका जो रिप्लेसमेंट कॉस्ट है, जो रिपेयरिंग कॉस्ट है, वो कम से कम छः से सात हज़ार उन्होंने बिल करता है। तो इससे अच्छा है आप नया फ़ोन ख़रीद लीजिए। एम आई में और एक ऑप्शन आपको मिलेगा जो कि Lenovo में नहीं मिलेगा शायद, वो है एम आई का प्रोटेक्शन। जो आप एम आई डॉट कॉम से जो लोग M I Redmi three S Prime खरीदते हैं उसको एक साल की फ्री स्क्रीन रिप्लेसमेंट वो देता है, वो ख़रीदना पड़ता है, जो Lenovo में मुझे पता नहीं है अगर है कि नहीं। देखिए आप हेडफोन का साउंड, Redmi three S में हेडफोन का साउंड अच्छा है, <clears throat> loud है एंड क्लियर है। Redmi Note three के मुकाबले में अच्छा नहीं है, मगर Redmi three S का थ्री एस Prime का साउंड अच्छा है। Lenovo Lenovo का भी अच्छा होगा, क्योंकि Lenovo का जो और जो सेट है उसका भी ईयरफोन साउंड वेरी गुड है, मैंने सुना है, बहुत मेरे दोस्तों के पास Lenovo का फ़ोन है। Lenovo ये MediaTek वाला प्रोसेसर ले आया है नया में, फिर भी वो अच्छा है।
दूसरी बात है, मैं आप सबको मैं सारा पॉइंट कवर कर दिया और लास्ट जो पॉइंट बचा है वो है प्राइसिंग। देखिए प्राइसिंग जो किया है Lenovo का प्राइसिंग है नाइन नाइन नाइन। अगर उस Price में आप पहुंच जाते हैं, आपके पास दस हज़ार बजट है, तो अगर आपको सिर्फ छोटा स्क्रीन ही चाहिए, आप कलर के बारे में वेरी पिकी है, तो आपको मैं सजेस्ट करूंगा आप Lenovo K six power ही लीजिए। और अगर आप थोड़ा बड़ा स्क्रीन के बारे में सोच रहे हैं, दस हज़ार बजट है, तो आप Redmi Note three में जा सकते हैं। मगर मेरा जो पर्सनली सजेशन है, जो Android six में Redmi Note three का अपडेट नहीं मिला है, Redmi Note three में Android six ही नहीं आया है, वो सेवन में क्या क्या पहुंचेगा। तो इस Android की अपडेट के मामले में आप, मेरा सजेशन है आप Redmi Note three को छोड़ दीजिए, के सिक्स power ही ले सकते हैं। और आपके पास अगर Redmi three S Prime भी है तो भी अच्छा है, अगर आप Redmi three S Prime भी ले सकते हैं तो अच्छा है। सिर्फ बेसिक एक जगह पे चेंज है, दो चीज़ में गौर करने वाला हूँ, ध्यान से सुन लीजिए। अगर के सिक्स power आपको लेना है सिर्फ दो चीज़ों की वजह से। नंबर वन है अपकमिंग एंड्रॉयड अपडेट। किस लिए? अपकमिंग एंड्रॉयड अपडेट के लिए। और दूसरा चीज़ है जो मैं बताने वाला हूँ वो है कलर के मामले में, जो आपको फुल एच डी सपोर्ट करेगा वो फ़ोन आप कलर रेजोल्यूशन में अच्छा है, आप वहाँ से फुल एच डी चैनल देख पाएंगे, यूट्यूब में फुल एच डी वीडियो देख पाएंगे। सिर्फ ये दो मामले में K six power Redmi three S Prime से अच्छा है। ये दो फीचर्स भी अच्छा है, इसके लिए आप नौ सौ रुपये एक्स्ट्रा ज़रूर डालिए। ये दो फीचर्स के लिए आप के सिक्स power को ज़रूर लीजिए। अगर आप कलर के बारे में इतना पिकी नहीं है, अगर आपकी एंड्रॉयड सिक्स से आप एंड्रॉयड सिक्स समझिए दो तीन साल तक, अभी दो साल तक, ऑलमोस्ट टू ईयर तक आपको चल जाएगा, तो आप दो इसके एक डेढ़ साल फ़ोन यूज़ करके आप चेंज करें करने के लिए सोचते हैं तो आप Redmi three S Prime ले सकते हैं। नहीं तो आप अगर एंड्रॉयड की फ्यूचर अपडेट के लिए सोच रहे हैं तो, और कलर के बारे में थोड़ा पिकी है, तो आप के सिक्स power को लीजिए, वरना आप Redmi three S Prime को ही लीजिए। बहुत अच्छा फ़ोन है, मैं खुद भी यूज़ कर रहा हूँ, एक्सेलेंट है, बैटरी बैकअप एक्सेलेंट है, camera की क्वालिटी भी अच्छा है। हालांकि इसे के सिक्स power का पता नहीं कैसा है, बाकी सब मामले में वो फीचर्स ऐसे फीचर्स हम जो देख रहे हैं टेबल बुक में, उससे के सिक्स जो पावर उससे बिल्कुल बराबर है और उससे भी शायद थोड़ा अच्छा भी है। तो इसके साथ मैं वीडियो समाप्त करता हूँ, थोड़ा लेंदी वीडियो हो गया। अगर मैं कोई पॉइंट मिस कर गया हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बोल बोलिएगा, मैं उसके बारे में जानकारी लेके आपके सामने हाजिर हो जाऊंगा। इस वीडियो में इतना ही। आप सब देखते रहिए मेरा channel our end user book, और चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करना, और इसके बारे में कोई सजेशन है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना। नमस्कार।